इस वीडियो में आपको जो अग्निपथ स्कीम रिलेटेड जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स आई हुई हैं, मैं पूरी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सो, जो लेटेस्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है हमारे चीफ्स जो हैं आर्मी के नेवी के एयरफोर्स के उन्होंने क्या क्या डिस्कशन किया पूरा इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले जो पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस था जिसमें हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा जो बताया गया था उसका एक जस्ट समरी आपको दे देता हूँ। उसमें बताया गया था पैंतालीस हज़ार लोगों की भर्तियाँ होंगी प्रतिवर्ष जिनकी एज होनी चाहिए साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, जिनको छः मंथ्स का ट्रेनिंग दिया जाएगा, चार साल के उनसे सर्विस ली जाएगी। सर्विस लेने के बाद उसमें से सिर्फ 25 परसेंट जो लोग हैं उन्हीं को सेलेक्ट किया जाएगा, उनको परमानेंट किया जाएगा और उनको जो रेगुलर बेनिफिट्स हैं, पेंशन हो गई, इंश्योरेंस हो गई और बाकी जो भी बेनिफिट्स हैं वो उनको मिली जाएंगे। लेकिन जो 75 परसेंट है उनको नहीं लिया जाएगा, उनको घर वापस भेजा जाएगा। तो उनके लिए क्या बेनिफिट्स दे रही है सरकार, उनको 10 से 12 लाख रुपए दिए जाएंगे, 18 से 20 लाख रुपए तक का बैंक से लोन उनको दे, देने का उसमें बताया गया है और उनको सरकार द्वारा सर्टिफिकेट दिए जाएंगे। ये उन्होंने लास्ट कॉन्फ्रेंस में बताया था। लेकिन इस जो कॉन्फ्रेंस हुई है इसमें क्या क्लैरिफिकेशन और क्या नए अपडेट्स हैं, इसमें जो है प्रमुख जो है सेना के उन्होंने बताया है आज के बाद से जो भी सिपाही लेवल की भर्ती होंगी, चाहे वो आर्मी की हो गई, नेवी की हो गई, एयरफोर्स की हो गई, वो अब अग्निपथ स्कीम द्वारा ही होंगी। कोई और उनके लिए स्पेशल एंट्रेंस नहीं रहेगा इन सेनाओं में जाने के लिए। अग्निपथ स्कीम से ही उनको सेलेक्ट होकर इन सब चीज़ों में जाना पड़ेगा, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में। और उन्होंने क्या बताया है, इस साल जो वो 45,000 की एंट्री ले रहे हैं इसको जो है प्रतिवर्ष ज़्यादा किया जाएगा, पचास से साठ, नब्बे से एक लाख, एक लाख से ज़्यादा भी भर्तियां वो करने वाले हैं आगे वाले दिनों में। इस साल क्यों कम कर रहे हैं, उन्होंने बोला है जो इनकी ट्रेनिंग होनी है, हमको भी अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है और इसमें भी कुछ त्रुटियां हो सकती हैं जिनको हमको हटाना है, इस वजह से पहले हम कम लोगों से ही स्टार्ट कर रहे हैं। आगे जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि इसके अलावा कोई भी एंट्रीज़ नहीं होने वाली हैं सिपाही लेवल में, ऑफिसर लेवल पे तो ऑलरेडी दूसरी स्कीम है परमानेंट स्कीम, तो उस लेवल पे ही भर्तियां चलेंगी, लेकिन सिपाही लेवल पे आपको अग्निपथ स्कीम थ्रू ही जाना पड़ेगा। और उन्होंने जो उपद्रव जो मचा रहे हैं जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने फिज़िकल मेडिकल पास कर लिया था दो साल पहले ही और लेकिन उनकी भर्तियां नहीं हो पाई थी, तो क्योंकि कोविड था उस वजह से उन्होंने रीज़न दिया कोविड की वजह से भर्तियां नहीं हो पाई थी। सो जो स्टूडेंट्स या फिर कोई भी हो जो भर्ती ना होने के कारण बसों को जलाना, ट्रेनों को जलाना उपद्रव कर रहे हैं, उनको उन्होंने क्या इसमें हिदायत दी है? उन्होंने कहा है इस साल हमने इसकी एज लिमिट बढ़ा दी है, साढ़े सत्रह से जो इक्कीस साल की थी उसको उन्होंने साढ़े सत्रह से तेईस साल कर दिया है, दो वर्ष की उसमें बढ़ा दिया है। लेकिन उन्होंने कहा है जो पिछले दो साल पहले फ़िज़िकल और मेडिकल पास हुए थे उनको वापस से अपना फ़िज़िकल मेडिकल देना पड़ेगा। उस इसका कारण उन्होंने क्या बताया, कहा है कि दो साल वो अपने घर पे बैठे थे, उनकी फ़िज़िकल कंडीशन और मेडिकल कंडीशन में चेंजेस आई होंगी और लो जो लोग उसमें अगर पास हुए हैं तो उनको हम मौका फिर से दे रहे हैं, आप इसमें भी एलिजिबल हो जाइए तो आपकी भर्ती हो जाएगी, उन्होंने कहा है। और जो पचहत्तर परसेंट जो लोगों को जो नहीं लेने वाले थे चार साल के बाद, उनका जो डर था उस वजह से कुछ लोग उपद्रव कर रहे थे, उन्होंने उनकी भी क्लैरिफिकेशन दी है। जो फैसिलिटीज़ मैंने पहले आपको गिनवाई है वो सब फैसिलिटीज़ उनको मिलने वाली है। उसके साथ उन्होंने कहा है टेन परसेंट, दस प्रतिशत का उनको रिजर्वेशन मिलेगा। किसमें? वो पैरामिलिट्री फोर्सेस में जा सकते हैं, जैसे B S F, C R P हो गई, रेलवे पुलिस फोर्स हो गई, या फिर जो भी स्टेट पुलिस है उन पे उनको टेन परसेंट का रिजर्वेशन मिलेगा, ताकि वो वहाँ चार साल कंप्लीट करने के बाद वहाँ पे वो लोग जाके ज्वाइन कर सके। तो इस स्कीम से सरकार को क्या बेनिफिट होने वाला है कि हर साल जो है पचास से लेकर एक लाख तक नए नए लोग जो है आके ज्वाइन करेंगे और हर चार साल के बाद जो पचहत्तर परसेंट लोग हैं उनको सरकार जो है उनको घर भेजने वाली है और उनको रिटायरमेंट भी नहीं मिलने वाला है। तो इससे क्या होगा, जो हर साल जो नए नए जवान भर्ती होंगे उससे क्या होगा, सरकार जो कहना चाहती है कि जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की जो एज होनी चाहिए वो हमेशा यंग होनी चाहिए। अभी वो एज कितनी है, एवरेज थर्टी टू है, तो वो एवरेज अगर हर साल नए नए लड़के अगर भर्ती होते रहते हैं तो वो क्या हो जाता है, एवरेज एज जो है वो कम हो जाती है, जो कि एक सेना की एवरेज एज जो है हमेशा यंग होनी चाहिए, उनका कहना है। और सेना अध्यक्ष ने एक स्पेशल नोट में भी ये भी कहा है कि जो लड़के अभी उपद्रव मचा रहे हैं, बस को जला रहे हैं, ट्रेन को जला रहे हैं, दंगे कर रहे हैं, ऐसे लड़के आर्मी के लायक ही नहीं हैं जिनमें डिसिप्लिन नहीं है। जिनमें डिसिप्लिन नहीं है वो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के सदस्य कभी नहीं बन सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर आप भर्ती भी हो रहे हैं तो आपको सबसे पहले अपने स्टेट गवर्नमेंट जो है, स्टेट पुलिस जो है, वहाँ से क्लैरिफिकेशन लाना पड़ेगा और आपको ये प्लेज भी करना पड़ेगा कि आप लोग उन दंगों में नहीं थे, तभी जाके आपकी जो भर्ती है वो आगे हो सकती है, नहीं तो नहीं हो सकती। ये भी उन्होंने स्पेशल मेंशन किया है। आशा करता हूँ इस वीडियो में जितनी भी मैंने जानकारी आपको दी है आपको अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी है तो लाइक का बटन दबाइए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप ऐसे ही वीडियोज़ आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।